Hello and welcome to all of you on GA by Piyush sir YouTube channel, that is the one stop center of GA, GK, GS and current affair news. तो दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए, सेशन को एक बार दबा कर शेयर करिए। टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी दोस्तों, जिसकी वजह से हम लोग सेशन में लाइव नहीं आ पा रहे थे। बहुत देर से मैं परेशान भी था। तो चलिए कोई नहीं, हम लोग के हौसलों से बढ़ के कुछ नहीं है और कैसे नहीं होगा, लगे रहे लगे रहे और लाइव हो गए दोस्तों। जो टेक्निकल ग्लिच थी उसको जो है पकड़ने की कोशिश की। दोस्तों एसबीआई के आपके क्लर्क के एग्जाम है, सीबीओ के एग्जाम है, सेवन डे चैलेंज लेकर के आई है मैम, एसबीआई अप्रेंटिस है, sbi po है। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट जो है मॉक भी कराया जाएगा, हर टॉपिक से आपको रूबरू कराया जाएगा। तो ये मॉक टेस्ट वन कल रात को हुई है। अब ये क्लास दोस्तों सात पीएम सेवन पीएम पर होगी। अब ये क्लास सेवन पीएम पर होगी आज से। कल रात को दस बजे हुई थी। तो ये आपके sbi clerk, एसबीआई सीबीओ सबके लिए बहुत है, क्योंकि अलग-अलग टॉपिक मैम पढ़ाएंगी और मैम के अनुभव तो आप लोग जानते हैं कि एक्सपीरियंस जो है, बहुत एक्सपीरियंस फैकल्टी हम लोग को मिली है। यहाँ पे पीडीएफ आपको GA by Piyush sir Telegram पे अपडेट किया जा चुका है दोस्तों, तो जाके डाउनलोड कीजिए, इस सेशन को शेयर कीजिए, इस चैनल को आगे बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक दोस्तों जो है शेयर करिए। ओके, क्लियर है? गुरुमंत्र बैच में क्रैश कोर्स शुरू हो गया है दोस्तों। जैसा कि गुरु दक्षिणा बैच में हम लोगों ने क्रैश कोर्स किया था, और वैसा ही दोस्तों क्रैश कोर्स लास्ट के वीक में हम लोग करते हैं। आ, यानी शुरू में तो फाउंडेशन चलाते हैं, फिर एग्जाम टाइम में क्रैश कोर्स शुरू करते हैं इसमें, और फिर एग्जाम के बाद फिर से फाउंडेशन शुरू हो जाता है। तो इसमें भी sbi clerk के लिए दोस्तों आप लोग के लिए फाउंडेशन शुरू हो जाएगा जैसे ही sbi po खत्म हो जाएगा। अभी sbi po का सिक्स मंथ का क्रैश कोर्स जो है चला रहा हूं मैं जो है, और आखिरी के समय में आप लोग को पूरी विजय हासिल होगी। जिन लोग के पास गुरु दक्षिणा बैच है दोस्तों या महापैक है, वो गुरु दक्षिणा बैच में भी जो है जा सकते हैं, तो वो लोग गुरु दक्षिणा बैच के भी लेक्चर्स देखें। तो दोस्तों लेक्चर्स जो है कुछ भी मत छोड़िए। गुरु दक्षिणा बैच में भी मैंने इतना पढ़ाया हुआ है कि आपके हाईएस्ट अटेम्प्ट आएंगे एसबीआई में। जिन लोग के पास केवल गुरु दक्षिणा बैच है वो लोग बस अक्टूबर मंथली और नवंबर मंथली कर ले गुरु दक्षिणा बैच के अलावा, तो भी उनका बेड़ा पार हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो और अक्टूबर मंथली और नवंबर मंथली मैंने यूट्यूब पे कराया हुआ है। ओके, तो दोस्तों बहुत सारे बैचेस हैं, महापैक सब्सक्रिप्शन, अगर आप आगे के सारे बैचेस, क्योंकि अब हर एग्जाम के लिए अलग बैच रहेगा और आने वाले बहुत सारे एग्जामिनेशन है लाइनअप में, तो दोस्तों ये क्लास आप लोगों को करनी है। तो आगे के 12 महीने तक जितने भी बैचेस है वो सब इंक्लूड हो जाएंगे। पीछे के बैचेस जो है, अगर मान लो गुरु दक्षिणा, गुरु मंत्र, आरआरबी पीओ इंटरव्यू, सारे बैचेस आपको मिल जाएंगे। महापैक जो है 12 मंथ का है सब्सक्रिप्शन। PSR 10 कोड यूज करने पे सब पे डिस्काउंट है। ऐप पर, वेब पर भी आप देख सकते हैं, वेबसाइट के भी लिंक मैंने दिए हैं, है ना। और ऐप स्टोर से आप ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो, उसका भी लिंक लाइव चैट में भी है, ऑफलाइन कमेंट में भी डाल दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी है। यूट्यूब पे मैं, जैसा मैंने कहा कि मंथली करंट अफेयर है, नवंबर मंथली में 12 बजे करा रहा हूं, तो 12 बजे वाली क्लास में जुड़ना मत भूलिएगा। 12 बजे मैं मंथली करंट अफेयर करा रहा हूँ। बेस्ट 200 रात को 9 बजे करा रहा हूँ ताबड़तोड़ तरीके से। कैप्सूल डिस्कशन भी हुआ है इस लेक्चर में, इस यूट्यूब पे, तो आप लोग इसको भी प्लेलिस्ट से उठा करके देख लीजिएगा। सारी कैप्सूल बेस्ट 200 की प्लेलिस्ट में सब मिल जाएगा आपको, ठीक है। आइए दो, दोस्तों सबसे पहले आज हिंदू न्यूज़पेपर पे देखते हैं नजर कि क्या कह रहे हैं यहाँ पे। पुष्कर सिंह धामी दोस्तों वर्क, वर्कर को जो है, जो 41 मजदूर टनल में फंसे थे उत्तरकाशी में, सिलक्यारा टनल में, वो लोग दोस्तों सुरक्षित वापस ला दिए गए। वर्टिकल जो है rat mouse drilling drilling technology से इन लोगों को दोस्तों बाहर निकाला गया। ओके, क्लियर है, चलिए वेरी गुड। ये देखिए यहाँ पे Kiara Advani EU small finance bank के प्रचार भी कर रही हैं, बदलाव हमसे है। ईयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में Fincare small finance bank merge होने वाला है। EU small finance bank Swadesh banking लेकर के आया था ना, सो यही लेके आया था ना। EU small finance bank Jaipur का है, संजय अग्रवाल इसके हेड है। ओके दोस्तों, क्रिकेटर एस श्रीसंत को कोर्ट ने मना किया, केरला हाई कोर्ट ने, कि अभी इनका एंटीसिपेटरी बेल वाला जो है पिटीशन है तो इनको 8 दिसंबर तक गिरफ्तार न करें। दोस्तों श्रीसंत पे चीटिंग करने का आरोप लगा था, ये तौलिया लगा करके जो है कि चीटिंग करते थे, मैच फिक्सिंग करते थे, स्पॉट फिक्सिंग करते थे कि तौलिया लगा हो तो समझ लेना कि अब जो है ऐसी बॉल होगी वैसी बॉल होगी।
ठीक है दोस्तों, नेवी डे आने वाला है 4 दिसंबर को, जब 1971 में कराची पोर्ट को हमारी नेवी ने तबाह कर दिया था, महीनों तक आग निकलता रहा, सारे शिप डुबा दिए थे, जिससे कि वो मदद न कर पाए इस वाले पाकिस्तान का, और बांग्लादेश को आजाद कराया। 90,000 युद्धबंदियों को दोस्तों जो है पाकिस्तानियों को, सैनिकों को युद्धबंदी बनाया। उसकी रिहर्सल चल रही है दोस्तों यहाँ पे रामकृष्णा बीच पे, रामकृष्णा बीच पर विशाखापट्टनम पे दोस्तों जो है ये रिहर्सल ताबड़तोड़ तरीके से चल रही है, जिसका आनंद जो है जनता भी ले रही है। दोस्तों रिस्क वेटेज एसेट पे बहुत सारे क्वेश्चन आंसर और बहुत सारी चीजें यहाँ पर हुई हैं। जो रिस्क वेटेज एसेट अभी बढ़ाया गया है अनसिक्योर्ड कंज्यूमर क्रेडिट पर, इसको मैंने वेब व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ्स इसके मैंने व्हाट्सएप चैनल पे दिए हैं, आप लोग एक बार देखिएगा। व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी यहाँ डिस्क्रिप्शन में है और लाइव चैट में भी मैंने पिन किया हुआ है, उसमें लास्ट वाला जो लिंक है वो मेरे व्हाट्सएप चैनल का ही लिंक है, तो उसे भी आप लोग देखिएगा। रोज मैं कोई ना कोई अच्छी फोटो आप लोगों को भेजता हूँ, पढ़ने लायक आर्टिकल्स भेजता हूँ, तो यहाँ पे आपको बहुत सारी डिटेल में जानकारी मिलेगी, रिस्क वेटेज के बारे में ज़्यादा जानकारी मिलेगी आपको, ज़्यादा चीज़ें जानने को मिलेंगी, है ना। 25% अगर बढ़ाया है बैंक एनबीएफसी का तो ये 125% यहाँ लिखा है, यहाँ 100% किस चीज़ का लिखा है, ठीक है, यहाँ 125 100 किस चीज़ का लिखा है, यहाँ 125 लिखा है एनबीएफसी के लिए, 150% किस चीज़ का लिखा हुआ है। तो ये सारी चीजें आपको जानने को तब मिलेंगी जब आप दोस्तों यहाँ 25, 23% इंक्रीज अनसिक्योर्ड पर्सनल लोन में बताया जा रहा है, ठीक है, 22 सितंबर तक की ये रिपोर्ट है, है ना। तो outstanding loans from credit card increase 30%, major concern emerge for loan below 50,000, 50,000 से नीचे वाले जो लोन है वो ज्यादा परेशान कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल में रिपोर्ट है, यहाँ 41.2% लिखा हुआ है। ये क्या है एक बार वो उसे पढ़िएगा जरूर, उसे पढ़िएगा जरूर। ओके, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Satyajit Ray award goes to Michael Douglas. मैंने बताया था कि 20 से 28 तारीख तक international film festival of India 54th Goa में हो रहा है। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि बहुत सारे अवार्ड्स कल दिए गए होंगे। 10 दिन का ये जो कंक्लूड हुआ है, एंडलेस बॉर्डर जर्मनी की uh, जो है winning the coveted golden peacock award for the best film. तो जर्मनी की एंडलेस बॉर्डर को दोस्तों जो है गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला है, बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। एंडलेस बॉर्डर, एंडलेस बॉर्डर्स, जर्मनी की ये मूवी है जिसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है, गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। दीपक कुमार मिश्रा की प्राइम वीडियो पंचायत सीजन टू को बेस्ट ओटीटी अवार्ड मिला है। जैसा कि आपको पता था कि इस बार ओटीटी अवार्ड भी पहली बार दिया जाएगा, तो इस बार जो गोवा में आईएफएफआई हुआ है, जिसको इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री होस्ट करती है, गोवा गवर्नमेंट के साथ मिलकर के ऑर्गेनाइज करती है, ओटीटी अवार्ड पहली बार हुआ और ओटीटी अवार्ड मिला है दीपक मिश्रा जी के पंचायत सीजन टू को। पंचायत वेब सीरीज ऐसा कोई बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने नहीं देखा है। आप लोगों में से कोई है जिसने पंचायत सीरीज नहीं देखी है? तो जो सीजन टू था दोस्तों उसको बेस्ट ओटीटी का अवार्ड मिला है, which was introduced for the first time. Goa Chief Minister Parade Pramod Sawant facilitated uh, Michael Douglas with the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award. The veteran actor known for movie Wall Street, देखिए वॉल स्ट्रीट के लिए जाने जाते हैं, फैटल अट्रैक्शन के लिए जाने जाते हैं, वॉर ऑफ द रोजेस के लिए जाने जाते हैं, बेसिक इंस्टिंक्ट के लिए जाने जाते हैं, द अमेरिकन प्रेसिडेंट मूवी के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों माइकल डगलस हॉलीवुड के बेहतरीन मूवीज के डायरेक्टर हैं। ओके, क्लियर है? तो ओटीटी अवार्ड किसको मिला दोस्तों? पंचायत टू को और एंडलेस पंचायत टू को, और एंडलेस बॉर्डर्स जो है जर्मनी की उसको मिला है बेस्ट फीचर फिल्म का गोल्डन पीकॉक अवार्ड। ठीक है, क्लियर है। नासा के बिल नेल्सन दोस्तों यहां पर दिल्ली आए हुए हैं। नासा के जो हेड है वो बिल नेल्सन है, वो हमारे science and technology minister Jitendra Singh ji से मिलेंगे, क्योंकि स्पेस मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी यही है, क्योंकि स्पेस मिनिस्टर प्रधानमंत्री होते हैं और प्रधानमंत्री के पास जितने मंत्रालय हैं उसके minister of state doctor Jitendra Singh ji हैं जो उधमपुर से आते हैं। नासा और इसरो दोस्तों मिलकर के निसार बनाने जा रहे हैं। निसार का फुल फॉर्म है दोस्तों NASA ISRO synthetic aperture radar, NASA ISRO synthetic aperture radar. Okay, clear है? चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में ये नासा को लॉन्च किया जाएगा। फर्स्ट क्वार्टर मतलब 2024 अब आने ही वाला है, जनवरी फरवरी मार्च में, यानी अगले दो तीन महीने में आपको निसार की लॉन्चिंग दिखेगी। ओके दोस्तों, nearly 20 lakh individuals took part in Viksit Bharat Sankalp Yatra. ये मिनिस्ट्री ने कहा है कि जो इन्होंने अभी 15 नवंबर को मोदी जी ने जो जनजातीय गौरव दिवस के दिन खूंटी से आपको बहुत सारी योजनाएं लॉन्च करी थी, उसी दिन इन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा भी शुरू करी थी और दोस्तों उसमें 20 लाख लोग जो है पार्टिसिपेट किए हैं, ऐसा मिनिस्ट्री का कहना है। ओके, ऐसा इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री जो कि सरकार की एक तरीके से प्रवक्ता होती है, वो उसका कहना है। अठहत्तर सौ ग्राम पंचायतों को दोस्तों अभी तक जो है कवर किया जा चुका है। तो ये जो है विकसित भारत का जो संकल्प है वो दो हज़ार सैंतालीस तक है, 2047 तक है डेवलप्ड इकोनॉमी बनने का। India to host round table on MICE tourism. MICE tourism मतलब दोस्तों भाई एशिया का सबसे बड़ा माइस सेंटर यशोभूमि द्वारिका दिल्ली में ओपन हुआ, जहां विश्वकर्मा जयंती पर विश्वकर्मा योजना और मोदी जी का बर्थडे मनाया गया। अभी एक माइस सेंटर भारत मंडपम बना था दोस्तों, जहां पे सबसे ऊंची नटराज की मूर्ति भी लगाई गई, जहां जी ट्वेंटी समिट हुआ। तो ये माइस आ, का फुल फॉर्म है meeting incentive conference and exhibition. इस टूरिज्म के रूप में भी लोगों जो है ज्यादा से ज्यादा जो है माइस सेंटर की वजह से इंडिया में आकर के अपने बड़े-बड़े प्रोग्राम करें। इस टूरिज्म को भी अट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पे भारत जो है आगे संभावनाएं तलाश रहा है। तो ये भारत मंडपम में होगा, थर्सडे को होगा, नई दिल्ली में होगा, ठीक है। The Ministry of Tourism will elaborate on its key initiative aimed at promote, promoting India as a premier MICE destination. तो अभी इतने बड़े-बड़े प्रोग्राम इंडिया ने किए भी हैं, तो ग्लोबल माइस डेस्टिनेशन इंडिया बनना चाहता है। मुस्लिम स्टूडेंट जो है दोस्तों उनकी स्ट्रेंथ हायर एजुकेशन में गिर गई है। एक लाख उन्यासी हजार कम लोग जो है जा रहे हैं इलेवन ट्वेल्थ के बाद दोस्तों ग्रेजुएशन में। तो यहाँ पे ये रिपोर्ट में कहा जा रहा है, इसका मतलब है वो कहीं ना कहीं काम धाम में लग जा रहे हैं, उनको पढ़ाने का गार्जियन जो है नहीं सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों All India Survey of Higher Education में यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों 21 लाख मुस्लिम, 21 लाख मुस्लिम जो है उन्नीस बीस में किए थे इनरोल हायर एजुकेशन में, और 19.21 लाख इस बार किए हैं बीस इक्कीस में, यानी कहाँ 21 लाख था, कहाँ 19 लाख हो गया। ओके, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों सेबी ने कहा है कि भाई म्यूचुअल फंड को लेकर के जो है रूल्स को इजी किया जाए, इसको भी मैंने व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया है, इसको ढंग से पढ़िएगा। SEBI to reduce capital requirement for passive only fund houses from 500 million rupees to 100 million rupees. तो बहुत सारे जो है चीजें जो है यहाँ पे आसान की गई है। ओके, Passive only fund will need to declare they are following an index every six month rather than every two week. बाकी लोग को टू वीक है, इनके लिए सिक्स वीक सिक्स मंथ में केवल एक बार इनको जो डिक्लेयर करना है, तो ये भी आसानी जो है इनके लिए की गई है। ठीक है, तो बहुत सारी आसानी कर दी गई है। दो वीक की जगह अब सिक्स मंथ में एक बार डिक्लेयर करेंगे। 500 मिलियन रुपए की जगह दोस्तों केवल 100 मिलियन कैपिटल रिक्वायरमेंट कर दिया गया है, तो ये भी बहुत अच्छा किया गया। गवर्नमेंट ने दोस्तों सात सत्तर लाख मोबाइल नंबर को सस्पेंड कर दिया है सस्पिशियस एक्टिविटी की वजह से। सस्पिशियस एक्टिविटी की वजह से यहाँ पे सस्पेंड कर दिए गए 70 लाख। तो जामताड़ा मॉडल वाले होंगे। ये फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्रेटरी जो है विवेक जोशी जी ने कहा है। फाइनेंशियल साइबर सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों, Aadhaar enable payment system frauds हो रहे हैं, इसको ध्यान में रखते हुए आप एआई जो है दोस्तों बहुत सारे फ्रॉड करवाएगा, बहुत सारी चीजें हैं, तो यहाँ पे सस्पिशियस जो भी हैं मोबाइल नंबर उनको डिलीट कर दिया गया। भारत पे ने गजब की जो है दोस्तों पॉजिटिव रेवेन्यू करी है 1500 करोड़ रुपीस की। 1500 करोड़ एनुअल रेवेन्यू जो है भारत पे ने अर्न किया है। ओके, क्लियर है दोस्तों। पंजाब ने जो है hockey India senior men's national championship जीत लिया है, जो 17 से 28 नवंबर तक mayor Radhakrishnan hockey stadium Chennai Tamil Nadu में खेला गया था। तो पंजाब टीम ने दोस्तों जो है जीता है। और उदयनिधि स्टालिन जो कि सनातन धर्म को कुछ अनाप शनाप भी बट रहे थे, ये जो है स्पोर्ट्स मिनिस्टर है तमिलनाडु के, और इन्होंने ही अवार्ड दिया है। और ये करुणानिधि जी के ग्रैंडसन हैं और मुख्यमंत्री स्टालिन जी के पुत्र हैं उदयनिधि। ओके, क्लियर है। चलिए दोस्तों, तो आज बहुत सारे न्यूज़ देख लो। द हिंदू न्यूज़ का ये फायदा होता है कि आप सबसे पहले अपडेट होते हो। आप सबसे पहले अपडेट हो गए कि सत, आप कोई अभी पढ़ाएगा नहीं कि सत्तर लाख मोबाइल बंद हो गए, कोई नहीं पढ़ाएगा। पंचायत टू को ओटीटी अवार्ड मिल गया, और जो है आ, क्या कहते हैं एंडलेस बॉर्डर्स जर्मनी की मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला आईएफएफआई में। तो आप अपडेटेड हो, कितने अपडेटेड हो। म्यूचुअल फंड्स के नियम 500 मिलियन डॉलर से 100 मिलियन हो गया, सिक्स मंथ हो गया, टू वीक में डिक्लेयर करना इंडेक्स उसको सिक्स मंथ कर दिया। कितने अपडेटेड हो तुम लोग। देखो कौन सा भारतीय राज्य दिसंबर में हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाने जा रहा है? तो दोस्तों ये नागालैंड जो है वो हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाने जा रहा है। तो हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है। नागाओं की दोस्तों ये जो है बहुत वो है प्राचीन परंपरा है।
दोस्तों इस त्योहार का नाम हॉर्न, हॉर्नबिल नामक पक्षी से लिया गया है, जो राज्य की जनजातियों की लोक कथाओं में प्रमुखता से शामिल है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो एक पक्षी हम अमुर फाल्कन है, जो कि दुनिया में सबसे अधिक दूरी तय करने वाला साइबेरियन पक्षी है, जो एक्चुअली में एक बाज है। वो जो है साइबेरिया से इसी समय उड़ करके आता है इंडिया में। और अमुर फाल्कन की वर्ल्ड कैपिटल भी नागालैंड को कहा जाता है। अमुर फाल्कन की वर्ल्ड कैपिटल किसको कहा जाता है? नागालैंड को। नागालैंड में जो फेस्टिवल इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि नागा लोग जो है या कोई भी ट्राइबल लोग है वो बहुत सारे फेस्टिवल्स मनाते हैं अपने। आप हमेशा नॉर्थ ईस्ट में देखोगे कि एक से एक फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं। तो दोस्तों सुक्रूनी, मोआत्सी मोंग, सेक्रेनी, नकन्यू लेम, बुशु जीबा और आओलियांग मोन्यू, ऐसे भी फेस्टिवल्स जो है यहाँ पे मनाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। नागालैंड की बात करें तो कैपिटल कोहिमा है, नेफ्यू रियो चीफ मिनिस्टर है, ला गणेशन यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ के मीठे खीरे को दोस्तों जीआई टैग मिला। ओके, क्लियर है। तीन नए डिस्ट्रिक्ट जोड़े गए दोस्तों। नेवा ऐप के थ्रू ये पेपरलेस होने वाला पहला स्टेट है। ये ई कैबिनेट सिस्टम को यूज करने वाला भी नॉर्थ ईस्ट का पहला स्टेट है। त्रिपुरा सेकंड नंबर पे आता है और इन स्टेट्स में ऑल ओवर इंडिया में फोर्थ नंबर पे आता है। साउथ जो है इसके बाद अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो दीमापुर के बाद जो है एक बहुत नया पहली बार रेलवे स्टेशन यहाँ पे बना, सोखोवी रेलवे स्टेशन। 1903 के बाद जा करके अब जाके एक रेलवे स्टेशन बना, जहां डोनी पोलो एक्सप्रेस, डोनी पोलो वैसे तो अरुणाचल प्रदेश से आती है, वहां एयरपोर्ट भी है डोनी पोलो। जैसे मैं तुम लोग को अपना डोनी पोलो क्यों कहता हूँ, डोनी मतलब मेरा सोना है तू, मेरा हीरा है तू, मेरा चांदी है तू, है ना, तो मेरा सूरज है तू, मेरा चंदा है तू, डोनी पोलो का मतलब होता है। दोस्तों यहाँ पे कोहिमा के जेल जो है ये प्रिजन का स्टाफ अटेंडेंस ऐप लॉन्च करने वाला पहला स्टेट है। पहला अभी नागालैंड को मेडिकल कॉलेज भी मिला है। हेकानी जखालू और सलहोतू क्रूज जो है वो नागालैंड के पहली बार कोई महिला एमएलए चुनी गई और इनमें से जो है सकेला को मंत्री भी बनाया गया था, सोचिए। और अभी जो है नागालैंड की ही शायद एक महिला थी जो बैठी थी राज्यसभा में चेयर पे, है कि नहीं, है कि नहीं।
तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा। ओके, नागालैंड एकमात्र ऐसा स्टेट है इंडिया का जिसकी पॉपुलेशन ग्रोथ माइनस में है, माइनस में है। सेंसस 2011 के डेटा के अनुसार सब तो पॉपुलेशन बढ़ा रहे हैं, नागालैंड की पॉपुलेशन माइनस 0.6% है, यानी जनगणना के आंकड़ों के अनुसार नागालैंड माइनस में पॉपुलेशन ग्रोथ है। युवाओं को जल संरक्षण जागरूकता के लिए प्रोत्साहित करने के लिए हाल ही में वाटर स्मार्ट किड अभियान नामक एक अभियान शुरू किया गया। यह अभियान किस भारतीय राज्य द्वारा किया गया है? तो ये मेघालय के द्वारा किया गया। मेघों का आलय, मेघों का आलय तो पानी तो वहां खुद ही बहुत है भाई साहब, क्योंकि बारिश ही इतनी होती है। वहां पे चेरापूंजी है, वहीं पर दोस्तों मासिन राम है जहां दुनिया में सबसे अधिक बारिश होती है। चेरापूंजी मासिन राम दोनों अगल बगल है। बचपन से चेरापूंजी पढ़ रहे थे। मासिन राम जल जीवन मिशन जिसका टारगेट है 2024 तक दोस्तों हर घर में जल पहुंचाना। और चीफ मिनिस्टर यहाँ पे दोस्तों सी के संगमा जी हैं और जल शक्ति मिनिस्टर हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जी, जो कि जोधपुर राजस्थान से आते हैं। ये बात भी याद रखना है आपको। ओके, क्लियर है। मेघालय की कैपिटल दोस्तों शिलोंग है। सी संगमा जो है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है। फागू चौहान जो बिहार के गवर्नर हुआ करते थे वो आजकल इसके गवर्नर हो चुके हैं। लिविंग रूट ब्रिज जिंकिंग जेरी, रबड़ के पेड़ों से रूट से दोस्तों ब्रिज बनाते हैं वहां के आदिवासी लोग। ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट के टेंटेटिव लिस्ट में ऐड हुआ था। भारत का पहला जो है ऑनलाइन गेमिंग का सेक्टर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस यहाँ पे शुरू किया गया था। एशिया की first drone delivery hub network Tech Eagle ने यहाँ पे शुरू की। मेघालय सरकार ने सभी नेशनल हाईवे स्टेट हाईवे से टोल प्लाजा को हटा दिया, टोल गेट को हटा दिया। पीए संगमा जी के नाम से फुटबॉल स्टेडियम भी यहाँ पर बना है। ड्रॉप आउट्स की वापसी के लिए दोस्तों national institute of open schooling के साथ यहाँ की सरकार ने टाई अप किया है, मेघालय की सरकार ने, ताकि ड्रॉप आउट्स जो है उनको फिर से एजुकेशन कराई जा सके। ओपन स्कूल से, डिस्टेंस एजुकेशन से भी हम लोग जो है उनको ग्रेजुएट करा दें। इसके लिए रेणुका कह रही सर मेघालय में गारो और खासी जनजाति रखती है। हाँ, कोई जमंतिया की पहाड़ी है, वहीं पर एक गारो और खासी जय जन जयंतिया ये सब जनजाति रहती है। बिल्कुल सही। रेणुका बता रही सर बाम्बू फेस्टिवल भी यहाँ होता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
नागालैंड के कोहिमा में आरबीआई की बत्तीसवीं रीजनल ऑफिस बनी है, सूरज बता रहे, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार मेरे शेर। और तैतीसवां कहाँ बनेगा? अरुणाचल प्रदेश में, ईटानगर में बनेगा, अभी बना नहीं। किस राज्य के पर्यटन मिशन ने यूनाइटेड नेशन डब्ल्यूटीओ की जो है ग्लोबल लिस्ट में अपनी जगह बनाई है? तो ये केरल ने बनाई है दोस्तों। यूनाइटेड नेशन डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर जो है वो स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में है और केरल हमेशा से रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का अवार्ड ले जाता है दोस्तों, इसके अलावा जो है कोई भी नहीं ले जाता। ठीक है, बात समझ में आ रही है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भी दोस्तों हमेशा टॉप पे रहता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में कितने गोल्स होते हैं जरा कोई बताएगा, और कौन से फर्स्ट गोल है ये भी बताओ जरा तुम लोग। तो जीआई रजिस्ट्री ने हाल ही में किश्तवाड़ जिले के केसर को भी दोस्तों जीआई टैग दे दिया है। किश्तवाड़ जिला भारत के किस राज्य में है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, किश्तवाड़ दोस्तों नेशनल पार्क भी है। अगर जम्मू कश्मीर की बात अगर करें तो दोस्तों अभी सुलई हनी को जीआई टैग मिला था, यहाँ पे सुलई हनी को मिला था, और यहाँ के एक राजमा, भद्रवाह राजमा को भी जीआई टैग मिला था। इसमें जो पहले नाम होते हैं वो उस जगह को रिप्रेजेंट करते हैं। भद्रवाह राजमा को जीआई टैग मिला, उसके पहले दोस्तों विल्लो क्रिकेट बैट को जीआई टैग मिल चुका है, गुच्ची मशरूम को यहाँ पे जीआई टैग मिल चुका है, और केसर को यहाँ पे पहले से जीआई टैग, अभी किश्तवाड़ के केसर को भी जीआई टैग मिला है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा दोस्तों। अगर वहीं लद्दाख में चलते हैं तो लद्दाख में भी अभी सी बकथॉर्न को भी जीआई टैग मिला है, पश्मीना शॉल को जीआई टैग मिला है, है ना। एक वुड कार्विंग है उसकी, उसको मिला है, खराबो कुछ करके है, उसको जीआई टैग मिला। लद्दाख भी इसी से अलग हुआ है। ओके, क्लियर है। तो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है जिसमें पहले नंबर पे केरल है और आखिरी पे बिहार है। बिल्कुल सही जवाब है आप लोग का। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में पहला गोल नो पॉवर्टी है, दूसरा जीरो हंगर है, तीसरा गुड हेल्थ है और वेलबीइंग है, फिर क्वालिटी एजुकेशन है, फिर जेंडर इक्वलिटी है। बिल्कुल सही यहाँ पे आप लोगों ने बताया, सूरज ने भी और साजिद ने भी बताया है। वेरी गुड साजिद, देखो ऑफलाइन में आप लोग को हमेशा से सारी इंफॉर्मेशन देते, आज ऑनलाइन भी आए हुए हैं। ओके दोस्तों, ये देखिए ये कौन सा है, ये लेवेंडर फूल है। लेवेंडर फेस्टिवल भी यहाँ पे मनाया जाता है। एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन भी श्रीनगर में है, Indira Gandhi tulip garden. Tulip festival भी जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। ओके, अभी जी ट्वेंटी की टूरिज्म वाली मीटिंग भी दोस्तों जम्मू कश्मीर में हुई थी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नवंबर महीने की किस तारीख को non no non veg day, no non veg day दोस्तों जो है बनाया जा रहा है, यानी कि नो से नो कट जाएगा दोस्तों, नो से नो कट गया तो वेज डे मनाया जाएगा। नो नॉन वेज डे लिखने का क्या मतलब है, वेज डे लिख दो, लेकिन वेज डे लिखने से नहीं मजा आएगा योगी जी को। योगी जी कहें नहीं मांस नहीं खाने देंगे, वेज डे मतलब है शाकाहारी खाओ, नहीं शाकाहारी खाओ चाहे व्रत रहो, नॉनवेज नहीं खाने देंगे। योगी जी ऐसे ही खतरनाक आदमी, अभी पंद्रह तारीख का अल्टीमेटम दिया है कि भैया हलाल सर्टिफाइड प्रोडक्ट हमारे यहाँ बिकेगा नहीं, बाकी जगह हलाल सर्टिफाइड देख करके लोग प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, बोले हमारे यहाँ बिकेगा ही नहीं हलाल सर्टिफिकेट वाला प्रोडक्ट। ये है योगी आदित्यनाथ जी, बहुत खतरनाक आदमी है। तो दोस्तों जो है 25 नवंबर को इन्होंने नो नॉनवेज डे मनाया। तो किस महापुरुष का बर्थडे था जो हमेशा मांसाहार के विरोध में रहे हैं दोस्तों? तो स्पिरिचुअल लीडर साधु टीएल वासवानी जी का निधन था, आ, के जो है यहाँ पर जयंती पर इन्होंने जो है ये का ये जो है निर्णय लिया है। ठीक है, वासवानी जी से याद आया दोस्तों, अशोक वासवानी एक जनवरी से किस बैंक के हेड बनेंगे, किस बैंक के हेड बनेंगे? दोस्तों भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व किस राज्य और किस जिले में चालू होने जा रहा है? तो ये मध्य प्रदेश के दमोह में भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व स्टार्ट होने जा रहा है। वैसे भी टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश को कहते हैं, 785 टाइगर्स है दोस्तों यहाँ पे। यहीं पे चीता भी आया था कूनो नेशनल पार्क में। तो दोस्तों 2300 वर्ग किलोमीटर में जो है यहाँ पे दो वन्य जीव अभ्यारण्यों का मर्जर कराया जाएगा। सागर, दमोह, नरसिंहपुर और रायसेन जिले के कुछ हिस्सों को कवर करने वाले मध्य प्रदेश में स्थित नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य को दमोह जिले में रानी दुर्गावती वन्यजीव अभ्यारण्य के साथ विलय करने के प्रस्ताव को मंजूरी देने के संबंध में एक अधिसूचना जारी की गई है। तो दोस्तों आपको पता है कि देखिए यहाँ पे नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य, अभी दुर्गावती टाइगर रिजर्व नया नया बना है, भारत का पचपनवा टाइगर रिजर्व है शायद ये ना, तो ये बात याद रखिएगा, फिफ्टी फिफ्थ टाइगर रिजर्व है। अब ये सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बनाने की बात चल रही है। अभी रा, राजस्थान के धौलपुर में भी टाइगर रिजर्व बनाया गया। ये एक्चुअली में दुर्गावती बना है पन्ना टाइगर रिजर्व को डिवाइड करके। कैसे डिवाइड हुआ वो? जब यमुना की दो सहायक नदी बुंदेलखंड क्षेत्र में जोड़ी जाती हैं, केन और बेतवा नदी, तो उस समय जो पन्ना टाइगर रिजर्व है उसके दो पार्ट हो जाते हैं। तो ये नए वाले पार्ट को दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहा गया।
ओके, और उसी पार जो है यूपी के क्षेत्र में बना है रानीपुर टाइगर रिजर्व। यूपी में भी चार टाइगर रिजर्व हो गए हैं दोस्तों, रानीपुर, अमनगढ़, दुर्गावत, अरे दुधवा टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। ओके दोस्तों, आसियान इंडिया मिलेट फेस्टिवल किस देश में शुरू हुआ? आसियान इंडिया मिलेट फेस्टिवल जो है ये किस देश में शुरू हुआ है? तो ये इंडोनेशिया में शुरू हुआ है। किस देश में शुरू हुआ है? इंडोनेशिया। बाजरे का वर्ष मनाया जा रहा है, अन्न श्री योजना के नाम से मनाया जा रहा है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों जकार्ता में ही आसियान का हेडक्वार्टर है। ASEAN association of South East Asian nation के नाम से जाना जाता है, जिसमें 10 कंट्रीज मेंबर है। इंडिया इसका मेंबर नहीं है। इलेवेंथ मेंबर टिमोर लेस्ते बन रहा है, जिसकी कैपिटल दिल्ली है। इंडोनेशिया की कैपिटल की बात करें तो इंडोनेशिया कैपिटल जकार्ता से शिफ्ट करके नुसंतारा में नुसंतारा बनाई जा रही है, जो कि ईस्ट कालीमंथन में है। ओके, बोर्नियो आइलैंड पे। इंडोनेशिया सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश है और दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा आर्कीपेलागो भी है, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह भी है। ओके, क्लियर है दोस्तों। बाजरे का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर जो है वो इंडिया है और सबसे बड़ा जो प्रोड्यूसर स्टेट है वो राजस्थान है, वो राजस्थान है। बाजरे के जो आटे हैं जिसमें 75 70% बाजरा है, उसको जीएसटी से बाहर किया गया है इस जीएसटी काउंसिल में। कौन से नंबर की जीएसटी काउंसिल है दोस्तों? डच प्रधानमंत्री कौन बने हैं? The PM of Dutch Geert Wilders बने हैं, है ना। डच किस देश के लोगों को कहा जाता है? नीदरलैंड वालों को ना। तो दोस्तों ये ये जो है गीर्ट वाइल्डर्स जो है, ये इन्होंने नुपुर शर्मा का जो है समर्थन किया था कि जब नुपुर शर्मा ने ये कहा था कि आ, वो जो कि वो उड़ते हुए घोड़े से चलते थे, है ना, तो इन्होंने नुपुर शर्मा का समर्थन किया था कि इसमें गलत क्या है। जब आप वही बात बोलते हो तो आप कह रहे हो कि सही है, आप उसी बात को बोलते हो, जब कोई और बोल रहा है तो फिर आपको जो है कि इसमें नाराज होने की क्या बात है।
तो जो है ये इन्होंने नुपुर शर्मा का जो है समर्थन किया था और उन्होंने कहा था इसमें कि कोई भी जो है गुस्ताखे रसूल नहीं हुआ है, क्योंकि जो आप लोग कहते रहते हो वही जाकिर नाइक कहेंगे तो आप कहोगे वाह सुभान अल्लाह मासा अल्लाह इंसा अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और वही बात नुपुर शर्मा कह रही है तो आप लोग नाराज हो रहे हैं कि सिर तन से जुदा, सिर तन से जुदा, सिर तन से जुदा। तो भैया इस बात को यहाँ पे कहा गया है कि और, और इन्होंने बहुत तगड़ा समर्थन किया था और इनकी जीत हुई है दोस्तों वहां पे। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तो पूरी दुनिया की नजर थी कि नीदरलैंड का अगला प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, कौन होगा। ओके, तो गीर्ट वाइल्डर्स बन गए। दोस्तों आरबीआई ने payment infrastructure development fund scheme नामक महत्वपूर्ण योजनाओं को कब तक बढ़ाया है? तो दोस्तों 2025 तक बढ़ाया है। कब तक बढ़ाया है? तो दोस्तों जो है 2025 तक बढ़ाया है। Okay, payment infrastructure development fund ने जो है यहाँ पे आरबीआई ने एक्सटेंड किया है अनदर दो साल के लिए 31 दिसंबर 2025 के लिए। अब ये अभी तक ये स्वनिधि योजना के लोगों को फायदा पहुंचाता था, पीएम स्वनिधि योजना, स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना, जिसमें रेहड़ी टपरी वालों को दोस्तों दस हजार का लोन मिलता है पहले, फिर बीस हजार का, फिर पचास हजार का। ये योजना दोस्तों एक जून को 2020 में शुरू हुई थी, जब लॉकडाउन पहली बार खुला था या पहली बार लॉकडाउन लग के खुला था, जब कोरोना पहली बार 2020 में फैला था। इसके बाद दोस्तों जो पीआईडीएफ स्कीम है इसकी अगर बात की जाए तो ये एक जनवरी 2021 को शुरू हुई थी, जिसमें आरबीआई ने 250 करोड़ रुपए दिए थे और बाकी पैसे जो है वो बैंक्स देते हैं और जो पेमेंट क्या कार्ड सर्विस प्रोवाइडर होते हैं या यूपीआई ऐप वाले होते हैं वो देते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो दोस्तों जो है यहाँ पे वो ये इससे करेंगे क्या, तो इससे पीओएस मशीन जो है देंगे उन कारीगरों को, क्यूआर कोड वाला पेमेंट के लिए इनेबल करेंगे उन कारीगरों को, उन दुकानदारों को, उन रेहड़ी टपरी वालों को। तो दोस्तों टीयर थ्री से टीयर थ्री सिक्स सेंटर में, गांव कस्बों में भी जो है, जैसा कि अभी आजकल एक रील्स वायरल हो रहा है कि एक सब्जी वाले जो है क्यूआर कोड ऐसे अपने तराजू के पीछे से निकाल के दे देता है, तो बहुत वायरल हो रहा है। ठीक है, क्लियर है।
तो पीआईडीएफ योजना को 31 दिसंबर 2025 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो 31 दिसंबर 2023 को एक्सपायर कर रहा था उसको पांच साल के लिए बढ़ा दिया गया है। उसको किस एक्ट के साथ जोड़ा गया है बताइएगा। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जिसमें पांच किलो का मुफ्त अनाज मिलता है उसे किस एक्ट के साथ जोड़ा गया है और वो एक्ट कब आया था बताना है आपको। ओके, क्लियर है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने दोस्तों शहर में जल परिदृश्य को बदलने के लिए कोच्चि को कितने अमेरिकी डॉलर की लोन दी है? दोस्तों इंश्योरेंस फॉर ऑल का टारगेट है आपका 2047 तक का, जल जीवन मिशन 2024 का, टीबी हारेगा देश जीतेगा तो 2025 का, 2025 में गगनयान का टारगेट है, 2035 में इंडियन स्पेस स्टेशन का टारगेट है, 2040 में मैन ऑन मून का टारगेट है। दोस्तों ये इंडिया गवर्नमेंट का टारगेट है। डेवलप्ड इकोनॉमी का टारगेट है 2047, विकसित भारत संकल्प, और दोस्तों 2027 तक 2027 तक थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने का भी टारगेट है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेड हैं मसत्सुगु असाकावा, फिलीपींस की मनीला के मंडलयोंग में हेडक्वार्टर है। 170 यूएस डॉलर का लोन जो है इन्होंने दिया है जल परिदृश्य को बदलने के लिए कोच्चि को। कोच्चि दोस्तों जहां पे वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई, कोचीन शिपयार्ड ने इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट करियर विक्रमा विक्रांत बनाया। विक्रांत जो पहला था वो हमें यूके से मिला था, लेकिन ये इंडिजीनियस था इसलिए इसका नाम भी विक्रांत रखा गया एयरक्राफ्ट करियर का, जहां एयरफोर्स के नेवी के नए वाले पताके को भी दोस्तों जो है न्यू इंसाइन नए झंडे को भी हरी झंडी मिली थी। कोचीन शिपयार्ड ने उसे बनाया था। कोची कोचीन एयरपोर्ट जो है दुनिया का पहला सोलर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट है, जिसे कि champion of the earth award भी मिला था। ठीक है, कोच्चि मेट्रो दोस्तों आरबीआई की सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को एक्सेप्ट करने वाला पहला मेट्रो स्टेशन है। ओके, क्लियर है। तो दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक के अभी मार्केटिंग डिवीजन के हेड बने, वाइस प्रेसिडेंट बने भार्गव दास गुप्ता, जो कि आईसीसी लुम्बार्ड के हेड थे, अभी आईसीसी लुम्बार्ड के संजीव मंत्री बन गए। एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष जो है दोस्तों वो अशोक लवासा है, जो हमारे यहाँ चुनाव आयुक्त हुआ करते थे। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अभी हाल ही में किस भारतीय राज्य में स्वास्थ्य सेवा और चिकित्सा के लिए 500 मिलियन के लोन को मंजूरी दी है? तो दोस्तों ये महाराष्ट्र को जो है हेल्थ केयर और मेडिकल एजुकेशन के लिए मंजूरी दी है।
दोस्तों अगर महाराष्ट्र की बात करें तो चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम सीडी देशमुख के नाम पे रखा गया, जो आरबीआई के फर्स्ट इंडियन गवर्नर थे। और दोस्तों अहमदनगर का नाम जो है वो अहिल्याबाई होलकर के नाम पे रखा गया। बांद्रा वर्ली सीलिंक का नाम वीर सावरकर के नाम पे रखा गया। 28 मई को जिस दिन नई वाली पार्लियामेंट का उद्घाटन हुआ था उस दिन को वीरता पुरस्कार के रूप में मनाने का फैसला किया महाराष्ट्र की सरकार ने। और जो 20 किलोमीटर की भारत की सबसे लंबी सी ब्रिज बन रही है, या ब्रिज भी कह लो तो 20 किलोमीटर का नहीं है अभी तक, तो वो जो है मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का नाम अटल जी के नाम पे रखा जा रहा है। उस्मानाबाद का नाम धाराशिव किया गया है शिवाजी के नाम पर। और दोस्तों जो है छत्रपति संभाजी नगर जो है वो औरंगाबाद का नाम जो है ये महाराष्ट्र में कर दिया गया। महाराष्ट्र में छह हजार रुपये अलग से भी दिए जाते हैं किसानों को नमो शेतकारी योजना के नाम पर। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। अभी महाराष्ट्र में 511 स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स का उद्घाटन किया जो कि प्रमोद महाजन जी के नाम पे किया गया है। सौरभ गांगुली को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो दोस्तों त्रिपुरा के बाद सौरभ गांगुली वेस्ट बंगाल के भी ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं, वेस्ट बंगाल के भी ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। ओके, क्लियर है? तो ममता बनर्जी दोस्तों जो है इनको जो है एकदम सही सेट कर ली हैं। और अभी बंगाल ग्लोबल बिजनेस समिट का भी दोस्तों जो है सेवेंथ एडिशन ताबड़तोड़ तरीके से हुआ है। दोस्तों अमित शाह जय शाह से संबंध खराब हुए थे, बीजेपी से संबंध खराब हुए थे इनके, इनको बीसीसीआई के पोस्ट से हटा दिया गया था। बीसीसीआई के हेड है रोजर बिन्नी और सेक्रेटरी हैं जय शाह। चंद्रशेखर घोष को किस बैंक के सीएमडी के रूप में अपॉइंट किया गया है? तो दोस्तों जो है ये बंधन बैंक के सीएमडी के रूप में अपॉइंट किया गया है। ज्यादातर सीएमडी जो भी अभी आए हैं, चाहे शशिधर जगदीशन हो प्राइवेट बैंक में, चाहे दोस्तों संदीप बख्शी हो, सबको रीअपॉइंट किया गया है। और जब भी रीअपॉइंट किया जा रहा है तो तीन साल के लिए किया जा रहा है, है ना। आप देखोगे तो जो गवर्नर होता है आरबीआई का, उसको भी तीन साल के लिए ही अपॉइंट किया जाता है, एक्सटेंशन भी मिलता है तो तीन साल का ही मिलता है। जैसे कि डॉक्टर शक्तिकांत दास 2018 में आए थे, 2021 में उनका कार्यकाल समाप्त हो जाता, लेकिन उनको भारत सरकार ने का एक्सटेंशन दे दिया, तो अब वो 2024 तक रहेंगे आरबीआई के गवर्नर। ये सौभाग्य न तो रघुराम राजन को मिला था, न तो उर्जित पटेल को मिला था। उनका तीन साल का कार्यकाल खत्म, टाटा बाय बाय, खत्म गया कर दिया था दोस्तों। इसी बात का बदला रघुराम राजन जी लेते हैं और वो राहुल गांधी जी के साथ प्रेस कॉन्फ वो इंटरव्यू करते हैं और वो बेचारे जो है जब से ये सरकार से हटे हैं वो आरबीआई के गवर्नर के पद से, तब से वो कह रहे हैं कि ये सरकार मंदी आएगी, भारत में बहुत बड़ी मंदी आएगी। और भाई साहब मंदी आ नहीं रही है और बहुत दिन से वो इंतजार कर रहे हैं, तो आ नहीं रही है। अब वो मान लो कभी भी आ गई आठ दस साल में तो बोलेंगे देखिए हमने कहा था ना आई आएगी मंदी, इसीलिए कहते हैं कि हम बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं। तो दोस्तों जो है वैसे हैं बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट, अभी उनकी एक नई बुक भी आई है, बताइए उनकी नई बुक का क्या नाम है। उनकी पुरानी बुक का नाम तो I do what I do था। रघुराम राजन जी ट्वेंटी थर्ड गवर्नर थे, फिर ट्वेंटी फोर्थ गवर्नर उर्जित पटेल बने, जो इस समय Asian infrastructure investment bank Beijing में दोस्तों जो है वाइस प्रेसिडेंट हैं। उसके बाद अगर बात करें तो उर्जित पटेल की बुक तो है saving the Indian saver overdraft वाली, और इनकी बुक है I do what I do. ठीक है, बात समझ में आ रही है। रघुराम राजन जी आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट के पोस्ट पर हॉल ऑफ फेम पर फीचर्ड होने वाले फर्स्ट इंडियन थे। सेकंड इंडियन बनी है गीता गोपीनाथ। और दोस्तों Raghuram Rajan ji best governor of the year का अवार्ड सेंट्रल बैंकिंग लंदन से पाने वाले फर्स्ट इंडियन थे। सेकंड इंडियन बने हैं डॉक्टर शक्तिकांत दास जी, डॉक्टर शक्तिकांत दास जी। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों। फिक्की के प्रेसिडेंट के रूप में अनीश शाह को अपॉइंट किया गया। अनीश शाह जो कि महिंद्रा एंड महिंद्रा के सीईओ है, महिंद्रा ग्रुप के सीईओ है, ये फिक्की के दोस्तों नए हेड बन गए हैं। ओके, क्लियर है। अभी तक ये सीनियर वाइस प्रेसिडेंट थे और अब दोस्तों जो है ये सुब्रकांत पांडा का स्थान लेंगे, सुब्रकांत पांडा का स्थान लेंगे। आयरिश ऑथर पॉल लिंच ने बुकर प्राइज जीता है, उन्होंने किस उपन्यास के लिए यह पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों ये आठ नौ दिसंबर को स्थान लेंगे, तो अभी सुब्रकांत पांडा आपके एग्जाम तक रहेंगे, ठीक है, क्योंकि आपका एग्जाम तो पांच दिसंबर को है और चार दिसंबर को है। आयरिश लेखक जो है पॉल लिंच को बुकर प्राइज मिल गया है दोस्तों। इन्हें ये प्राइज किस बुक के लिए मिला है? प्रोफेट सॉन्ग के लिए मिला है, पैगंबर के गाने के लिए मिला है दोस्तों। तो ये आयरिश लेखक है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, ओके। उनकी फिफ्थ नॉवेल है प्रोफेट सॉन्ग। लास्ट आयरिश लेखिका अन्ना बर्न्स थी जिन्हें 2018 में ये अवार्ड मिला था।
अनहत सिंह दोस्तों किस खेल से संबंधित है? ये भैया 12-13 साल की उम्र से चमत्कार पे चमत्कार करती जा रही हैं और अभी 15 साल की हुई हैं, अपने से 12 साल से अधिक उम्र की जो है प्रतिद्वंदी को हरा करके ये स्क्वैश में दोस्तों जो है इन्होंने सीनियर नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप के विनर बनी है। 12 साल बड़ी जो है दोस्तों से टक्कर ले रही है, भाई मानना पड़ेगा, है कि नहीं। स्क्वैश को दोस्तों उन पांच गेम्स में से है जो 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में ऐड होने वाला है, ठीक है, क्लियर है, ओके। दोस्तों शहीदी दिवस या गुरु तेग बहादुर दिवस कब, किस तारीख को मनाया गया? तो ये 24 नवंबर को मनाया गया, ठीक है। और 27 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन प्रकाश पर्व मनाया गया, गुरु नानक जयंती मनाई गई। दोस्तों इसी इन्हीं गुरु तेग बहादुर जी के नाम पर जीटीबी नगर मेट्रो स्टेशन है, शॉर्ट में कहते थे उसको पूरा गुरु तेग बहादुर मेट्रो स्टेशन करें। अगर आपको मुखर्जी नगर जाना है तो आपको जीटीबी नगर मेट्रो स्टेशन पर ही उतरना पड़ता है, है ना, या बुराडी भी जाना है तो भी, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। दोस्तों महिलाओं के विरुद्ध हिंसा उन्मूलन का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है उसका जो थीम था वो क्या था? Unite invest to prevent violence against womens and girls. ये 25 नवंबर को दोस्तों ये दिन मनाया जाता है। इसमें बोला गया यूनाइट होइए और जो है वीमेन और गर्ल के अगेंस्ट जो वायलेंस है उसको प्रिवेंट करिए। ओके, क्लियर है। दोस्तों वर्ल्ड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट डे, ये मैंने आप लोग कई महीने से पढ़ा रहा था कि इस बार यूनाइटेड नेशन ये दिन मनाएगा, मना भी लिया। किस दिन मनाया? 26 नवंबर को, जिस दिन हम लोग मिल्क डे मना रहे थे, जिस दिन हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन डे मना रहे थे, उस दिन United Nation World Sustainable Transport Day ये पहली बार मनाया गया इस बार, इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ठीक है। World Sustainable Transport Day, World Sustainable Transport Day, okay, sustainable transport, sustainable development. दोस्तों नवंबर 2023 में आरबीआई ने किस कंपनी को उसके ई कॉम और इंस्टा ईएमआई गार्ड प्रोडक्ट के तहत लोन स्वीकृत करने और वितरित करने से रोक दिया है? तो दोस्तों ये बजाज फाइनेंस को रोक दिया गया है। ये unsecured personal consumer credit loan है जो ये बहुत ज़्यादा बांट रहे थे, इसी ये कंपनियां बहुत ज़्यादा बांट रही हैं, इसीलिए बैंकों का जो है वो भी 25% रिस्क वेटेज बढ़ा दिया गया ऐसे लोन्स के लिए, 125% से 150% कर दिया गया, और एनबीएफसीज के लिए भी बढ़ा दिया है, वो एक सौ सौ परसेंट से 100% से 125% कर दिया गया है।
ठीक है, जिसमें कि कौन से पर्सनल लोन इंक्लूड नहीं हो रहे हैं, तो होम लोन नहीं इंक्लूड हो रहा है, गोल्ड लोन नहीं हो रहा है, व्हीकल लोन नहीं हो रहा है, ये सारे इंक्लूड नहीं हो रहे हैं, है ना। एजुकेशन लोन भी इंक्लूड नहीं किया जा रहा है इसमें, उसका भी रिस्क वेटेज नहीं बढ़ाया गया है। रिस्क वेटेज में ज़्यादातर कंज्यूमर क्रेडिट जो मोबाइल वाले लोन हैं या जो कोलेट्रल फ्री लोन है, क्रेडिट कार्ड जैसे है, उन सब के वेटेज को बढ़ाया गया है, रिस्क वेटेज को बढ़ाया गया है, जिससे कि अब उनको ज़्यादा कैपिटल रखना पड़ेगा बैंकों को, तो बैंक जो है भागेंगे ऐसे लोन देने से। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके, तो ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड, ये दोनों नाम याद रखिएगा, रट लीजिएगा भैया, रट लीजिएगा। Okay, section 45 1B of RBI act के तहत इनको बार किया है इमीडिएट इफेक्ट से। RBI return Mastercard backed fintech Instamojo's application. Mastercard ने पैसा लगाया है इंस्टामोजो में, उसके आवेदन को दोस्तों जो है वापस कर दिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं पूरे होने पे। ये पेमेंट एग्रीगेटर का आवेदन करी थी आरबीआई से। ओके, क्लियर है। इंस्टामोजो जो है वो बेंगलोर की है और उसको मास्टर कार्ड ने लगा। मास्टर कार्ड इंडिया के हेड रजनीश कुमार है, जो एसबीआई के पूर्व चेयरमैन है, और मास्टर कार्ड के पूर्व हेड जो थे अजय पाल सिंह बंगा, वो वॉशिंगटन डीसी में वर्ल्ड बैंक के फोर्टीन्थ हेड बन गए हैं। वर्ल्ड बैंक में सीएफओ है अंशुला कांत और ईडी है परमेश्वरन अय्यर, जो नीति आयोग के सीईओ थे, उनकी जगह बीवीआर सुब्रमण्यम बन गए। परमेश्वरन अय्यर के पहले सीईओ थे अमिताभ कांत, जो जी ट्वेंटी में शेरपा बन गए हैं। ओके दोस्तों, पेमेंट एग्रीगेटर और अकाउंट एग्रीगेटर में क्या अंतर होता है बताइए। उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में रिटेल क्षेत्र और कृषि क्षेत्र के लिए दो डिजिटल गोल्ड लोन योजनाएं शुरू करी हैं। तो ये पंजाब नेशनल बैंक ने दोस्तों gold loan, digital gold loan शुरू करा है। Okay, PNB digital gold loan scheme जिसका नाम है PNB gold loan for retail segment और PNB Swarnim for agriculture segment, ये दोस्तों जो है दो योजनाएं हैं जो पीएनबी ने शुरू करी है। पंजाब नेशनल बैंक दोस्तों जीएसटी सहाय को भी लॉन्च किया था, जीएसटी इनवॉइस के बदले में फाइनेंस कर रहा था, सिडबी की इस पहल में जुड़ा था। पीएनबी 1894 में शुरू हुआ, पहला बैंक है जिसके इंडियन मालिक थे दोस्तों लाला लाजपत राय जैसे, दयाराम साहनी जैसे लोग जो है दोस्तों इसके हेड हुआ, मतलब इसके मालिक थे।
भारत के किस वित्तीय संस्थान और नियामक निकाय ने हाल ही में एमएसएमई तक लोन की रीच को आसान बनाने के लिए टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड के साथ टाई अप किया है? तो ये सिडबी ने किया है। सिडबी, नाबार्ड, एग्जिम, ये तीनों ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। सेबी और आरबीआई ये रेगुलेटर है। तो एक रेगुलेटर का ग्रुप भी याद रखिए, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ग्रुप याद रखिए, पांच हैं। सीआईसी के ग्रुप याद रखिए, payment aggregator, account aggregator, share brokerage company. एक ग्रुप को एक जगह याद रखिए, कार्ड सर्विस प्रोवाइडर, क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कुछ भी कंपनियों को, ऐसे क्रेडिट रेटिंग एजेंसी में क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी घुसा देगा और पूछ लेगा बताइए इनमें से ऐसी कंपनी कौन सी है या ऐसी कंपनी कौन सी नहीं है, किन कौन सी इनमें से पेमेंट बैंक है या नहीं है, कौन सी इनमें से स्मॉल बैंक है नहीं है। ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में एक जरूर आएगा। ओके, सिडबी दोस्तों एस रमन हेड है, लखनऊ हेडक्वार्टर है। सिडबी ने जीएसटी सहाय भी शुरू किया है और सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ है और 2 अप्रैल 1990 को सिडबी आई थी। सिडबी एमएसएमई सेक्टर के लिए जिम्मेदार है, तो तुक्का भी मार सकते हैं। कभी अभी एग्जाम था 5 नवंबर को इसी मंथ में आईबीपीएस पीओ का, उसमें पूछा था इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने सिडबी ने मिलकर के किसके लिए जो है कि स्कीम लाई है। तो अगर आपको नहीं भी क्वेश्चन पढ़े हैं, एमएसएमई अगर उसमें लिखा है तो टिक मार दो, बात खत्म हो जाएगी वहीं पे। सिडबी और जकोटा ने मिलकर संपूर्ण इंडेक्स भी लॉन्च करा है। Very good. महाराष्ट्र सरकार द्वारा लता मंगेशकर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो सुरेश वाडेकर जी को दोस्तों सम्मानित किया गया, सुरेश वाडेकर जी को सम्मानित किया गया। दोस्तों पेरुमल मुर्गन की फायर बर्ड बुक को इस बार का जेसीबी प्राइज मिला है, आ, याद रखिएगा। ओके, पिछले बार पीयर बुक के लिए दोस्तों कौन सा अवार्ड दिया गया था? कल मैंने गुरुमंत्र बैच में जनवरी से लेकर दिसंबर तक के अवार्ड्स पढ़ाए थे। आज मैं जनवरी से लेकर दिसंबर तक के अपॉइंटमेंट्स पढ़ाऊंगा गुरुमंत्र बैच में। खतरनाक क्रैश कोर्स चला रहा हूं, एकदम लास्ट वीक में आप लोग को एकदम खतरनाक तरीके से सारी चीजें मिलेंगी। ओके, मतलब अपनी क्लास शाम को जो छह बजे वाली है वो कल रात को पौने नौ बजे तक चली है। इतना तगड़ा जो है कि क्लास। अब ये लास्ट वीक तुम पता नहीं मुझे क्या हो जाता, मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ तो ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ रहे हैं। निर्जिया मैम की भी क्लास मैंने सात पीएम पे शिफ्ट कर दी है ताकि जो रात को नौ बजे अपनी बेस्ट टू हंड्रेड होती है वो भी ताबड़तोड़ चल सके। अभी बारह बजे हम लोग नवंबर मंथली भी पढ़ेंगे दोस्तों, तो दोपहर में भी क्लास शुरू है, नई कर दी है मैंने, तो मजा आ रहा है, है कि नहीं?
दोस्तों 2018 में सुगम संगीत के लिए इन्हें संगीत नाटक एकेडमी भी मिल, अवार्ड भी मिला था। ओके, इन्होंने नेशनल अवार्ड भी जीता है दोस्तों, और इन्हें पद्मश्री भी मिला था 2020 में। दोस्तों कौन से पॉइंट सही हैं एशियन पावर मैगजीन के संबंध में? एशियन पावर मैगजीन ने नाइनटीन्थ एशियन पावर अवार्ड दिया, third Asian oil and gas award and the inaugural Asian water award जो है कुआलालंपुर मलेशिया में हुआ है। ओके, नवंबर में, ठीक है। कुआलालंपुर मलेशिया में gas authority India limited innovation award ले गई है इंडिया का, और इसने mid stream project of the year का अवार्ड जीता है। किर्लोस्कर ब्रदर ने दोस्तों जीता है community based water project of the year का अवार्ड कुआलालंपुर मलेशिया में। मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर है और रिंगिट यहाँ की करेंसी है। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर भी यहीं पर है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो गेल ने दो अवार्ड उड़ा लिए दोस्तों वहां पे एशियन पावर अवार्ड से, तो ये बेहतरीन काम कर रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों, अभी न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन की बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता दूं तो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन में जो ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस है ये लॉन्च किया गया, ये पॉइंट्स है न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन जी ट्वेंटी के। तो ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस मोदी जी के द्वारा शुरू गई इनिशिएटिव या भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई इनिशिएटिव, अभी एग्जाम में पूछा था। तो international solar alliance initiative Modi ji ने शुरू किया है, सीडीआरआई मोदी जी ने शुरू किया है, ग्लोबल फ्यूल बायोफ्यूल अलायंस भी मोदी जी ने शुरू किया, सागर प्रोजेक्ट भी। तो ये दुनिया भर के देश जिसमें जुड़ रहे हैं ऐसे बहुत सारे इनिशिएटिव है। योगा डे की इनिशिएटिव भी इंडिया की ही इनिशिएटिव थी। इंडिया मिडिल ईस्ट और यूरोप वाली कॉरिडोर भी इंडिया की ही पहल है। तो बहुत सारी इंडिया की पहल है जिसको दुनिया फॉलो कर रही है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था। ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि बताओ क्लाइमेट से जुड़ी हुई योजनाएं कौन सी हैं, मिष्टी योजना है ना, आ, मिशन लाइफ, ऐसी बहुत सारी योजनाएं जो इन्वायरमेंट को लेकर के है। तो ऐसे भी क्वेश्चंस जो है आपके एग्जाम में आते हैं। ठीक है, दोस्तों जी ट्वेंटी में 19 देश थे और एक यूरोपियन यूनियन था, इक्कीसवां मेंबर था अफ्रीकन यूनियन। इसके अलावा इनवाइटी कंट्रीज थे दोस्तों nine, Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई। यूएई से तो शायद मोहम्मद बिन सलमान आए थे, है ना, और बाद में राष्ट्रपति भवन भी गए थे। तंजावुर की painting, Dokra art, brass statue of Lord Buddha, musical heritage. तो दोस्तों ये अभी बहुत सारे गिफ्ट भी दिए गए, वो भी क्वेश्चन है। एक जैसे ब्लैक पॉटरी करके कुछ था, लिफ्टिंग कुछ करके था, वो किस जगह का था, त्रिपुरा का था ना, वो क्वेश्चन अभी एग्जाम में आता है कि ये जीआई टैग प्रोडक्ट कहाँ का है, है ना। गोंड पेंटिंग अभी दी गई थी, तो बहुत सारे गिफ्ट भी दिए जाते हैं, वो भी जीआई टैग वाले वो पूछ लेता है। ओके, देखिए वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ भी ये इंडिया की इनिशिएटिव है, in line with India as the voice of global south. India Middle East European corridor भी जी ट्वेंटी दोस्तों क्योंकि समाप्त हो गया, अब ये कल इसका लास्ट डेट है जी ट्वेंटी का, तो इसलिए जो है जी ट्वेंटी में क्या क्या चीजें हुई हैं ये एक बार आप लोग देख लीजिए। जी ट्वेंटी एक, एक जो है दिसंबर से तीस नवंबर तक हमें मिला था, ब्राजील को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो इंडिया का जो Middle East Europe economic corridor है ये कहाँ कहाँ से होके जाएगा, India, UAE, Saudi Arabia, Israel, है ना, जॉर्डन होते हुए ये यूरोप, ये जो है यूरोपियन कंट्री में पहुंचेगा। फ्रांस, इटली, जर्मनी और अमेरिका भी इसके पार्ट होंगे। ओके, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस जो है इसको लीड कौन कर रहा है, इंडिया, ब्राजील और अमेरिका कर रहा है दोस्तों। अदर जो इनिशिएटिंग मेंबर है अर्जेंटीना है, बांग्लादेश है, इटली है, मॉरिशस है, साउथ अफ्रीका है और यूएई है। कनाडा और सिंगापुर ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। ठीक है, 19 कंट्रीज और 12 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इसको ज्वाइन करने को एग्री हुए हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो क्लाइमेट के लिए बात की गई है कि high level principle on lifestyle for sustainable development पे बात होगी।
प्लेज किया गया है थ्री इंटू ये जो है R E capacity global by twenty thirty, जो रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी है उसको तीन गुना बढ़ाया जाएगा। और दोस्तों यूके कमिटेड किया है two billion US dollar green climate fund को। तो ये सब चीज़ें जो है जी ट्वेंटी में क्लाइमेट के लिए भी हुई हैं। जी ट्वेंटी की जो थीम है दोस्तों one earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम इस बार की योगा डे की भी थीम थी, और भी अभी कोई डे मनाया गया था जिसकी थीम थी। ओके, क्लियर है दोस्तों। इसने जो है आ, गेल ने ही वाराणसी में भारत का फर्स्ट फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन लगाया है और मैंने यहाँ पे अपनी कार में सीएनजी भी भरवाई है। फ्लोटिंग मतलब गंगा नदी में तैरता हुआ। पहला भी वाराणसी में ही ओपन हुआ है, नमो घाट पर, जो नया राजघाट पुल के नीचे नमो घाट नरेंद्र मोदी जी ने रिवर फ्रंट बनवाया। और दूसरा रविदास पे बनवाया गया, अभी परसों वो शुरू हुआ है कार्तिक पूर्णिमा के दिन, क्योंकि वाराणसी में देव दीपावली होती है घाट के किनारे। फोटो देखिएगा, काशी की देव दीपावली लिखिएगा, बना वाराणसी की देव दीपावली, और देखिएगा कितने सुंदर फोटोज आपको मिलेंगे बनारस के घाटों के, दिल खुश हो जाएगा आपका। तो इस कोने में एक तो सीएनजी स्टेशन बन गया था और सारे स्टीमर्स को सीएनजी पे कर दिया गया ताकि गंगा प्रदूषित ना हो। अब दोस्तों जो है, अब इधर उधर का जो नाव वाला था वो इधर आना पड़ता था उसको, तो अब बोला गया कि नहीं, जहां संत रविदास जी का जन्म हुआ था सीर गोवर्धन वाले पे, वहां पे रविदास पार्क के पास जो है जिसे मायावती जी ने बनवाया था, उस घाट पर जो है भी एक सीएनजी स्टेशन बना दो, ताकि उधर अस्सी घाट वाले उधर चले जाए और इधर वाले इधर आ जाए। तो दोस्तों जो है दोनों कोने में सीएनजी स्टेशन बन गया, यानी भारत का पहला फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन गेल ने बनवाया, वो भी यहीं पर, और दूसरा जो बना है वो भी गेल का ही है, वो भी यहीं पर है। ठीक है, तो इस वजह से भी कुआलालंपुर मलेशिया में इनको अवार्ड मिला है। It also won mid stream project of the year, तो ये वाराणसी में सीएनजी स्टेशन जो बना है उसके लिए भी इनको अवार्ड मिला है। ठीक है, किर्लोस्कर ब्रदर्स को जो है कम्युनिटी बेस्ड वाटर प्रोजेक्ट का अवार्ड मिला है। किर्लोस्कर का कौन सा प्रोडक्ट आता है प्यूरिफायर वाला, कौन सा आता है बताइए?
अदानी इलेक्ट्रिसिटी मुंबई ने दोस्तों power unity of the year का अवार्ड जीता है। अदानी भैया ट्रांसमिशन का शेयर बहुत तेजी से बढ़ रहा है, अभी कल देखा एक सौ अड़तालीस रुपए बढ़ गए, चौबीस सौ पहुंच गया। सोचो अदानी का शेयर कितना तेजी से बढ़ रहा है। तुम चाहे जितना दबाने की कोशिश करो अदानी दबेंगे नहीं, क्योंकि ये अदानी नहीं है, कोई और है, बताएंगे नहीं नाम हम। <clears throat> दोस्तों W H O U S Centre for Disease Control and Prevention की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने बच्चे खसरे के टीके की अपनी महत्वपूर्ण खुराक लेने से चूक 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 गए हैं? तो दोस्तों जो है यहाँ पे ग्यारह लाख बच्चे जो है वो खसरे के टीके की पहली खुराक नहीं ले पाए हैं। ये बात दोस्तों US Centre for Disease Control ने कही है। दोस्तों इक्सचिक चिकनगुनिया का जो वैक्सीन है वो जो है किस कंपनी के द्वारा बनाया गया है ये बताइएगा आप लोग जरा। तो देखें कल आप लोग को पढ़ाए थे तो कितना याद है आप लोग। इक्सचिक दो हज़ार आठ के बाद से दोस्तों जो है मामले में अठारह परसेंट की वृद्धि, दो हज़ार बाईस में मौतों में तैंतालीस परसेंट की वृद्धि हुई है। दोस्तों टीबी में भी मरने वालों में और सबसे ज्यादा केसेस में इंडिया का स्थान है, वो भी कल मैंने आप लोग को पढ़ाया था पूरा डेटा। हाल ही में पंजाबी साहित्य के लिए दहान पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो यह है दीप्ति बाहुता। दीप्ति बाहुता को दहान पुरस्कार पंजाबी लिटरेचर के लिए दिया गया है, पंजाबी लिटरेचर के लिए दिया गया है। दोस्तों पंजाब ने अभी नेशनल हॉकी चैंपियनशिप जीती है, किसको हरा के जीती है बताइएगा आप लोग। उनकी लघु कहानी संग्रह भूख इयॉन साह लेंदी है, हंगर ब्रीथ लाइक दिस, दोस्तों ये इसके लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। उन्हें ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में North Golf and Country Club में आयोजित एक समारोह में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कैनेडियन डॉलर का नगद पुरस्कार एक ट्रॉफी प्रदान की गई है। मोहाली की है दोस्तों दीप्ति बबूता, दीप्ति बबूता। दोस्तों अभी two plus two ministerial dialogue किन दो देशों के बीच में हुआ है, अभी हाल ही में बताना है, ठीक है। यूके के साथ हुआ ही था दोस्तों, अमेरिका के साथ हुआ ही था, अभी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हुआ है। किसके साथ हुआ है? ऑस्ट्रेलिया के साथ। ऑस्ट्रेलिया के साथ एजुकेशन वाला भी हुआ ही था, जिसमें डाइकिन यूनिवर्सिटी और वोलोंगोंग यूनिवर्सिटी गिफ्ट सिटी गांधीनगर में ओपन हो रहे हैं। ओके, तो ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा कैपिटल है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर करेंसी है और एंथोनी अल्बनीस प्राइम मिनिस्टर है, जिन्होंने मोदी जी को बॉस कहा था। टू प्लस टू वार्ता में हमेशा याद रखिएगा कि एक विदेश मंत्री होता है और एक रक्षा मंत्री होता है, उधर से भी वही होता है, एक विदेश मंत्री और एक रक्षा मंत्री। तो ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर पेनी वोंग है और डिफेंस मिनिस्टर रिचर्ड मार्ल्स हैं दोस्तों, याद रखिएगा ये जो है हुई है टू प्लस टू डायलॉग। ओके, इसके पहले ये सितंबर 2021 में हुआ था, अभी जो है भारत अमेरिका का भी नई दिल्ली में हुआ है। ओके, और इंडिया का यूके का तो हुई हुआ ही था। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग जो है यहाँ पर आज के सेशन को कंप्लीट हम लोगों ने कर लिया है। और गुरुमंत्र बैच में सिक्स डेज का जो सिक्स मंथ करंट अफेयर का मैराथन क्रैश कोर्स जो है चल रहा है, ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग उसमें दो दो तीन तीन घंटे लगातार पढ़ रहे हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों आज जो है इतना ही रखते हैं। आ, बहुत सारे करंट अफेयर हम लोग ने पढ़े, बहुत सारे करंट अफेयर हम लोग ने रिवाइज भी किए, तो मज़ा आता है दोस्तों, रिवीजन भी हो जाता है, बहुत सारी पुरानी बातें भी हम लोग पढ़ते हैं। आज तो दो दो स्टेट का बेस्ट 200 पोस्टमार्टम भी हमने इसमें ऐड कर दिया था, तो मज़ा आया। Thank you so much. तो यार इतना बढ़िया सेशन, इसे शेयर भी किया कीजिए, इस चैनल को आगे बढ़ाइए। बस अब ज़्यादा बचा नहीं है, नब्बे सब्सक्राइबर बचे होंगे, पंद्रह हज़ार हो जाएगा सब्सक्राइबर। तो थोड़ा सा यार तुम लोग एफर्ट लगा दो यार, शेयर वेयर करा करो, दो तीन दोस्तों को जोड़ा करो इस सेशन के साथ। अभी तो नीरजा मैम भी आ गई हैं, तो प्री की भी तैयारी अब मैं यहाँ शुरू कराऊंगा यार। थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट करोगे तो सब कुछ करेंगे यार, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं पैसे की कमी की वजह से ही जो है मैं चैनल पे जो है ग्रोथ नहीं करा पा रहा था। तो अभी अगर जो है आप लोग इतना सहयोग कर रहे हो तो मैं वो सारा पैसा आप ही लोग के ऊपर लगा दूंगा, क्योंकि भैया क्या करेंगे हम, हमको तो दिन भर यहीं तुम्हारे ही साथ रहना है। तो टीम लॉन्च करेंगे, बढ़िया बढ़िया टीम लॉन्च करेंगे। आप ऐसे ही सहयोग दिखाइए इस चैनल पे, अपना भरोसा जो दिखा रहे हैं आप, और भगवान भी कृपा करें, माता रानी कृपा करें, बाबा कृपा करें कि ऐसे ही एग्ज़ाम में आप लोगों के क्वेश्चंस होते रहें, अटेम्प्ट होते रहें। जैसा कि गुरु दक्षिणा ने कमाल किया वैसे ही गुरु मंत्र बैच भी कमाल करेगा। तो जिन लोग ने गुरु दक्षिणा बैच लिया है और गुरु मंत्र बैच नहीं लिया है, वो लोग गुरु दक्षिणा बैच पढ़ करके और अक्टूबर नवंबर मंथली करंट अफेयर भी पढ़ लोगे तो तुम्हारा काम हो जाएगा, तुम्हें कोई गुरु मंत्र बैच की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और वैसे गुरु मंत्र बैच में तो इस समय सिक्स डेज का जो ये सिक्स मंथ करंट अफेयर का एकदम क्रैश कोर्स चल ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। सर मेंस की क्लास स्टार्ट कर दीजिए प्लीज़। अरे सुबह सुबह आज ले लिए तुम। अरे जीए प्री में आता कहाँ है जी कि मेंस की क्लास स्टार्ट कर दें। मेंस की तो क्लास चल रही है, मेंस ही तो पढ़ाता हूँ मैं। ये कैसी बात कर रहे हो तुम पतिराम?
तो आज व्हाट्सएप चैनल पे भी मैंने बहुत सारे फोटोग्राफ भेजी है Current Affairs की, वो आप लोग देखिएगा ज़रूर, उसको पढ़िएगा आर्टिकल्स को, बहुत सारी नॉलेज आपको मिलेगी। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो गुरु मंत्र बैच में इनरोल कर लीजिए, इसको ऐप पे भी आप पढ़ सकते हैं, वेबसाइट पे, लैपटॉप पे भी पढ़ सकते हैं और one x, two x, three x, five x की स्पीड में आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्लियर। पतिराम कह रहे रीजनिंग का, अरे यार रीजनिंग में तुम मेंस पढ़ोगे तो केवल पजल ही पढ़ाएंगे। मैंने कहा नहीं मैडम आप प्री पढ़ाइए, ताकि जो है उसमें मिसलेनियस पढ़ाएंगे, हर टॉपिक बच्चा जानेगा। मॉक टेस्ट में एक क्वेश्चन एक चैप्टर का, एक क्वेश्चन एक चैप्टर का, एक क्वेश्चन एक चैप्टर का रहेगा, तो आप भी सॉल्व करोगे, मैडम भी बताएंगी आप लोग को, तो मज़ा आएगा। मैंने ही मना कर दिया उनको कि नहीं आप मेंस नहीं, मेंस तो मैं करा ही रहा हूँ, प्री आप कराइए, हमें तो प्री के बच्चे चाहिए। अभी इस चैनल पे मेंस के बच्चे तो है बहुत, प्री के बच्चे चाहिए। तो अभी जो है एसबीआई अप्रेंटिस के लिए, अच्छा अच्छा उसमें जो पजल वाला पार्ट है वो मेंस का है, उस को, उन क्वेश्चंस में जो पजल है वो मेंस का है, बाकी सब प्री का है। अब प-, अभी तो देखा तो सारे पजल ही आए तो थे तुम्हारे मेंस में, रीजनिंग में मेंस में खाली पजल ही दे देता है, उसमें कौन से डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक मैडम पढ़ाएंगे। मैंने कहा नहीं आप प्री पढ़ाइए, S B I C B O है, sbi clerk है, अभी एसबीआई अप्रेंटिस वाले बच्चों को फोकस करिए और पढ़ाइए। व्हाट्सएप पे आप जो है ऐड हो सकते हैं, ऊपर जो लिंक दिया हुआ है ना उसमें जो है व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक है, सबसे आखिरी वाला जो लिंक है लाइव चैट में वो व्हाट्सएप चैनल का लिंक है। ओके क्लियर, समझ में आ रही बात कि नहीं समझ में आ रही है? और आप जो है मेरे नंबर पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, eight two double nine two eight seven eight one two पे, उस पे मैं आप लोग को पीडीएफ भी दे दूंगा। सबको तो कैप्सूल के पीडीएफ मिल गए हैं ना, कोई किसी को बचा तो नहीं है जो जिसको नहीं मिले हैं। मैं बहुत सारे चैनल के जो है पीडीएफ भी आप लोग को देता हूँ, तो वो तो सबको मिल गए हैं ना, क्यों? चलिए तो मज़ा आएगा, आप लोग शेयर करिए, पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर करिए भैया, मज़ा आ जाए। बहुत दिन से वेट करें, बीच में अनअकैडमी वाईफाई स्टडी ज्वाइन करने की वजह से बीच में अपने मिशन को ब्रेक भी लग गया था, फिर हम लोग वापस आए और अपना ऐप लॉन्च किया, क्लासेस लॉन्च की, ताकि कहीं नौकरी करने की ज़रूरत ना पड़े। और इसी चैनल पे हमेशा आपको जो है मैं बेस्ट कंटेंट देता रहूं और लोगों को नौकरियां भी देता रहूं और बढ़िया टीम आप लोग को दूं। टीचर हमेशा बढ़िया ही उतारूंगा, जो आपके बैंकिंग और एसएससी का बड़ा टीचर होगा उसी को उतारा जाएगा। ओके चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, bye, take care, love you all, God bless you all.